बच्चों, हम सभी को पता है मानव की तीन मूलभूत या प्राथमिक आवश्यकताएं होती हैं। पहला है भोजन, वस्त्र और मकान। इन तीनों में भी दो भोजन जो वस्त्र हैं वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं और उसके बाद तीसरा महत्वपूर्ण जो उस तीसरी महत्वपूर्ण जो उसकी आवश्यकता है वो है मकान। और मकान या घर का उपयोग मनुष्य जो है वो अपनी जैविक आवश्यकता की पूर्ति के लिए या हम ये कहें कि विश्राम करने के लिए करता है। और जहाँ पर जिस भूखंड पर ये घर बने हुए होते हैं उस भूखंड को इन घरों के साथ हम बस्ती के रूप में जानते हैं या हम मानव बस्तियाँ कहते हैं, क्योंकि ये जो बस्तियाँ हैं या इन बस्तियों में जो हम घरों के समूह की बात कर रहे हैं, ये घर जो हैं वो मानव निर्मित होते हैं, मानव के द्वारा ही बनाए जाते हैं। और इसीलिए हम मानव भूगोल के अंतर्गत मानव अधिवास का अध्ययन करते हैं। तो इन बस्तियों में आ, सिर्फ आ, ये घरों का ही समूह नहीं होता है और जो घर यहाँ पर बने होते हैं उन घरों में भी अलग-अलग प्रकार के घर आ, हमें मिलेंगे, चाहे वो आकार के दृष्टि से हो या फिर आ, जो उनका निर्माण किया गया है, या हम ये कहें कि उसकी निर्माण सामग्री के आधार पर भी हमें इसमें भिन्नता देखने को मिलती है। फिर चाहे वो घास फूस से बनी झोपड़ी हो या लकड़ियों से बनी कुटिया, या हम ये कहें कि सीमेंट, कंक्रीट, ईंटों से निर्मित या लोहे से निर्मित बहुत बड़ा भवन या राजमहल की भी हम बात करेंगे तो ये सब जो घर या आवास के अंतर्गत ही शामिल होते हैं और हम इसे मानव बस्ती के नाम से जानते हैं। तो हम कह सकते हैं इस प्रकार हम मानव बस्तियों को विभिन्न घरों का या हम ये कह सकते हैं एक या बहुत सारे घरों का समूह होता है जो मानव के द्वारा निर्मित किया जाता है और इन घरों में अलग-अलग व्यवसाय या कार्यों को करने वाले व्यक्ति जो हैं वो निवास करते हैं। ये बस्तियां भी अपने आकार और प्रतिरूप के आधार पर हमें इसमें भिन्नता देखने को मिलती है। और इन बस्तियों में हम जब मानव बस्ती की बात करते हैं तो ये सिर्फ यहाँ पर घर ही नहीं होते, घरों के साथ हमें सड़कें भी मिलेंगी, मतलब परिवहन के अलग-अलग साधन यहाँ पर मिलेंगे। इसके साथ-साथ हमें चिकित्सालय या हॉस्पिटल जो है वो मिलेगा, स्कूल शालाएँ मिलेंगी हमको, साथ ही आ, हमको अलग-अलग जो है वो औद्योगिक कारखाने मिल सकते हैं, कृषि फॉर्म मिल सकते हैं।
सांस्कृतिक कारकों में हम देखें तो मंदिर, मस्जिद या चर्च भी हमको इन मानव बस्तियों के अंतर्गत ही मिलेंगे और इन सभी को मिलाकर हम उसे मानव बस्ती कहते हैं। मानव बस्ती का यदि हम आकार, वहाँ पर मिलने वाली सुविधाएँ या इन घरों या आवास की संरचना के आधार पर इनका वर्गीकरण करें तो हमें ये दो प्रकार की मिलती हैं। पहली ग्रामीण बस्ती होती है और दूसरी नगरीय बस्ती। आज हम इन्हीं मानव बस्तियों के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे कि ये कितने प्रकार की होती हैं, इनकी क्या विशेषताएँ होती हैं आदि। तो पहले हम बात करते हैं ग्रामीण बस्ती के विषय में। बच्चों, क्या आपको पता है कि हमारे देश की, हमारे भारत देश की जो जनसंख्या है वो 121 करोड़ की है और इस 121 करोड़ जनसंख्या में लगभग 68.84 जनसंख्या, अड़सठ दशमलव आठ चार जो जनसंख्या है वो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। यदि हम अपनी कल्पना में लेकर आएँ कि जिसे हम गांव कह रहे हैं या ग्रामीण बस्तियां कह रहे हैं, तो हमको तो ये पता ही है कि ग्रामीण बस्तियां जो हैं वहाँ पर निवास करने वाली जो जनसंख्या है उसे हम ग्रामीण जनसंख्या के नाम से जानते हैं और जो नगरों में निवास करती है उसे हम नगरीय जनसंख्या के नाम से जानते हैं। तो हमें, हम सभी किसी न किसी गांव से बिलोंग करते हैं या गांव के रहने वाले हैं। तो यदि हम अपनी कल्पना में लेकर आते हैं कि गांव कैसा होता है तो ये हम सभी को पता है कि यदि हम ग्रामीण घरों की या गांवों में मिलने वाले जो आवास हैं या मकान हैं उनकी बात करें तो वो कच्चे मकान होते हैं या हम ये कहें कि वो वहाँ पर मिलने वाली किसी स्थानीय सामग्री से बने होते हैं। हालांकि अब इसमें परिवर्तन आता जा रहा है, लेकिन हम इसमें अधिकतर संख्या जो देखेंगे तो वो हमें कच्चे मकानों की मिलती है। और अब गांवों का भी विकास हो रहा है और यहाँ भी हमें पक्के मकान जो है वो अधिक संख्या में देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ जो जनसंख्या निवास करती है वो आ, किसी न किसी प्राथमिक कार्यों में लगी हुई होती है। अधिकतर जनसंख्या जो है वो या तो मछली पालन का कार्य करती है या आ, जैसे कृषि कार्य करेगी या फिर पशुचारण या वन उत्पाद से संबंधित जो है कार्य में, मतलब प्राथमिक व्यवसाय वाले कार्यों में ये जनसंख्या जो है वो लगी हुई होती है।
हम गांवों की बात करेंगे तो यहाँ देखेंगे कि हमें यहाँ किसी भी प्रकार की प्रशासनिक इकाई जो है वो देखने को नहीं मिलती। और जब हम सुविधा की बात करेंगे तो सुविधाओं में भी जैसे स्वास्थ्य से संबंधित हम देखें तो प्राथमिक चिकित्सा तक की सुविधा हमें देखने को मिलेगी। यदि हम शिक्षा की बात करें तो मैक्सिमम या अधिकतर जो है वो आपको उच्चतर माध्यमिक स्तर तक की शिक्षा की सुविधा यहाँ पर हमको देखने को मिलेगी। यदि हमें और उच्च स्तर तक की शिक्षा प्राप्त करनी है या हमें और मेडिकल फैसिलिटी या आधुनिक जो है चिकित्सा की सुविधा चाहिए तो हमें नगरों की तरफ जाना होता है। यहाँ पर मिलने वाली जो सड़कें हैं वो भी कच्ची सड़कें होती हैं, पक्की सड़कों का यहाँ पर हमें अभाव देखने को मिलता है। अब ये तो हो गई ग्रामीण बस्तियों की विशेषताओं के विषय में हमने चर्चा की। यदि हम बस्तियों के बारे में भी बात कर रहे हैं तो हम इनके विकास की अवस्थाओं को देख लेते हैं। जैसे यदि हम पिछले इतिहास में जाएं तो आदि मानव का जो समय है तब से हम बात करते आ रहे हैं वर्तमान समय तक, तो हम देखेंगे कि पशुचारण के बाद जैसे ही मनुष्य ने कृषि कार्य प्रारंभ किया, तो जब उसने कृषि कार्य प्रारंभ किया तो उसे आवश्यकता महसूस होने लगी कि उसे एक स्थायी आवास की आवश्यकता है। उसके बाद भी उसने जब स्थायी आवास का निर्माण किया, एक स्थान पर स्थायी आवास का निर्माण करके अपने कृषि कार्य से वो आय अर्जित करता था। फिर धीरे-धीरे उस भू भाग का जो है, उस भूखंड का जो है उसकी उपजाऊपन में, या हम ये कहें कि वहाँ पर कृषि कार्य करने से अधिक उत्पादन जब उसे नहीं मिलता था तो उस परिवार के जो अन्य सदस्य हैं या उस क्षेत्र में जो निवास करने वाले जो और लोग हैं वो थोड़ी दूर जाकर या किसी दूसरे जगह जाकर अपना कृषि कार्य करते थे और वहाँ पर अपने आवास का निर्माण करने लगे। तो हम ये क्या देखते हैं कि दो बस्तियाँ बन गई। अब इन बस्तियों तक पहुँचने के लिए फिर रास्ते का निर्माण हुआ, सड़कों का निर्माण हुआ। पहले ये पगडंडियाँ, फिर कच्ची सड़कें और उसके बाद निरंतर विकास की ओर जो है ये बढ़ता गया। और अभी हम वर्तमान समय में तो देखते हैं तो ये हाईवेज़ का जो है ज़माना हम कह सकते हैं, या हमको अधिकतर जो है सड़कों में आधुनिकतम विकास की जो स्थिति है वो देखने को मिलती है। हम बस्तियों में भी बात करेंगे तो पहले लोग एक दूसरे से बहुत कम मिलते जुलते थे, पिछड़े हुए क्षेत्र की हम बात करेंगे, और अब बस्तियों में हम एक पूर्वा से लेकर महानगर तक की जो स्थिति है वो हम देखने को हमको मिलेगा।
मतलब एक छोटा पुरवा जिसे हम पल्ली भी कहते हैं, वो बस्ती भी होगी छोटी सी। और हम एक महानगर तक की बात करेंगे तो उस महानगर में हमको अधिक से अधिक जो है वो आधुनिकतम सुविधाओं से सुसज्जित वो महानगर देखने को मिलेगा। तो ये सब हम बस्तियों के नाम से ही इसे जानेंगे। अब हम बात करते हैं कि जो हमने कहा कि ग्रामीण बस्तियाँ या नगरीय बस्तियाँ, तो बस्तियाँ, बस्ती कोई भी हो उसे कुछ फैक्टर उसके विकास को प्रभावित करते हैं, उसके प्रतिरूप को, उसके आकार को निर्धारित करने वाले कुछ कारक हैं। आइए हम उन कारकों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पहला फैक्टर है आपका भौतिक कारक। भौतिक कारक के अंतर्गत स्थलाकृति हो गई, हम उच्चावच की बात करते हैं, भूमि हो गई, वहाँ पर मिलने वाली मृदा हो गई, या हम ये कहें कि जल की उपलब्धता, ये सारी चीज़ें या ये सारे तत्व जो हैं वो भौतिक कारक के अंतर्गत आते हैं, जो किसी भी स्थान पर बस्ती के विकास को प्रभावित करते हैं। बस्ती के विकास को हमको मालूम है, यदि हम पिछले समय पे जाएं तो हम देखते हैं कि जल की जो उपलब्धता है वो बहुत हद तक जो है बस्ती के विकास को या मानव अधिवास के विकास को प्रभावित करती है, क्योंकि जल जो है वो प्राथमिक आवश्यकता है मनुष्य की। तो चाहे हम पीने के लिए हो या दैनिक जीवन के अलग-अलग कार्य करने के लिए जल की आवश्यकता होती है, और चाहे हम कृषि कार्य की बात करें तो सिंचाई के लिए भी हमें जल की आवश्यकता होती है। तो जिस स्थान पर भी जल की उपलब्धता होती है वहाँ पर हमें ये बस्तियाँ अधिक विकसित रूप में देखने को मिलेंगी। उच्चावच, भाई जो समतल भूभाग होगा वहाँ पर हमें अधिवास या लोग जो हैं वो अधिक निवास करना चाहेंगे। ये तो एक समझने वाली ही चीज़ है और हम अपने आसपास भी ये महसूस करते हैं कि जहाँ भी समतल भूभाग होगा तो हमको पता है कि वहाँ पर हमें कृषि कार्य करने के लिए एक हम ये कहें कि समतल भूभाग मिल रहा है, साथ ही वहाँ पर हमें किसी भी प्रकार की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी उस भूभाग को समतल करने के लिए। हमें परिवहन के साधन भी वहाँ पर बहुत अच्छी रूप में विकसित मिलेंगे। तो जहाँ पर आ, मतलब हम ये कहें कि जो समतल भूभाग होता है या जहाँ पर जल की उपलब्धता होती है, जहाँ पर कि मिट्टी उपजाऊ होगी, वहाँ पर हमें आवास या ये घर या हम ये कहें कि ये बस्तियाँ जो हैं वो अधिक विकसित रूप में देखने को मिलेंगी। और हम अपने भारत के संदर्भ में भी जब बात कर रहे हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारे भारत का जो उत्तर का विशाल मैदान है, या हम अपने डेल्टाई क्षेत्रों की भी बात करेंगे तो चूँकि वहाँ पर समतल भूभाग और उपजाऊ मिट्टी ये सब जो कारक हैं वहाँ पर बहुत अच्छी तरह से विकसित मिलते हैं, इसलिए वहाँ पर मानव अधिवास का भी बहुत अधिक विकास हुआ है या बस्तियों का अधिक विकास हुआ है। हम अपने पश्चिमी राजस्थान में भी चले जाते हैं तो चूँकि वो पूरा एक विशाल मरुस्थल है तो वहाँ पर भी हम ये चीज़ देखेंगे कि जहाँ पर जल की कमी है वहाँ पर मरुस्थलीय क्षेत्र है, तो जहाँ कहीं भी जल की उपलब्धता, भूमिगत जल की उपलब्धता वहाँ पर मिलेगी तो वहाँ पर लोग, आ, लोगों की सघन बसाहट या हम ये कहें कि सघन बस्तियाँ जो हैं वो देखने को मिलती हैं। अगर हम अपने हिमालयीन क्षेत्र में चले जाएं तो वहाँ पर आ, हमें जो है वो एकाकी बस्तियों का रूप या बिखरी हुई बस्तियों का रूप देखने को मिलता है। लोग वहाँ पर आ, पर्वतों को, पहाड़ों को काट कर सीढ़ीनुमा खेत बनाते हैं और फिर वहीं उन खेतों के आसपास ही वो अपने बस्तियों का या घरों का जो है वो निर्माण करते हैं। तो ये हो गए भौतिक कारक जो बहुत हद तक किसी भी बस्तियों के विकास को प्रभावित करते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं सांस्कृतिक कारक। दूसरा फैक्टर है सांस्कृतिक या हम इसे कल्चरल फैक्टर भी कहते हैं। तो इसमें सामाजिक संरचना, जाति या धर्म को हम आ, शामिल करते हैं और हम ये देखते भी हैं कि सामाजिक संरचना के अंतर्गत हमने आसपास ही अपने कई गांवों को देखेंगे कि वहाँ पर किसी पर्टिकुलर विशेष समाज के लोग ही या विशेष जाति समुदाय के ही लोग निवास करते हैं। हम ये कहते हैं ना भाई फला गांव में आ, ये साहू समाज जो है या इस जाति के लोग या इस समुदाय के लोग अधिक देखने मिलते हैं, या हम ये कहें कि उस समुदाय के लोग या जाति और धर्म के आधार पर ही वो बस्तियां जो हैं वो विकसित हमको देखने को मिलती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, समय के अनुसार चीज़ें जो हैं वो परिवर्तनशील होती हैं और ये भी हम नहीं कह सकते कि किसी एक गांव में सिर्फ एक ही जाति या एक ही धर्म के लोग जो हैं वो निवास करते हैं। उस हम ये कह सकते हैं कि उसकी अधिकता जो है, उस समुदाय की अधिकता वहाँ पर देखने को मिलेगी, लेकिन उसके अतिरिक्त और भी धर्म और जाति के लोग आ, किसी भी क्षेत्र में या किसी गांव में, किसी बस्ती में निवास करते हैं। अब तीसरा जो फैक्टर है वो आपका, हम इसे ऐतिहासिक या सुरक्षा संबंधी जो कारक हैं वो भी बस्तियों के विकास को प्रभावित करते हैं।
मतलब कहीं भी हमें किसी चीज़ का, चाहे वो चोरी हो या डकैती हो या किसी आतंक का हमें खतरा नज़र आता है, तो हम क्या करते हैं कि एक ग्रुप या समूह में जो है वो निवास करना चाहते हैं और वो ग्रुप या जो समूह है वो हमें सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से सही लगता है। तो ऐसे क्षेत्र में जहाँ पर इन चीज़ों का खतरा होता है वहाँ पर हमें सघन बस्तियाँ देखने को मिलती हैं, वहाँ हमें एकाकी बस्तियाँ देखने को नहीं मिलेंगी। हम अपने पश्चिमी भारत के भी क्षेत्र में देखेंगे तो यहाँ पर जितनी भी जो बस्तियाँ विकसित हुई हैं वो इन सुरक्षा संबंधी कार, कारक जो हैं वो यहाँ पर ज़्यादा महत्वपूर्ण है। या हम ये कहें कि इन बस्तियों के विकास का कारक जो है वो ऐतिहासिक या सुरक्षा संबंधी कारक होता है। है। अब हम बात करते हैं कि आ, ये ग्रामीण बस्तियों के भी आ, मतलब यहाँ पर इन बस्तियों का जो आकार होता है या वहाँ पर जो बस्तियाँ समूह में जो मिल रही हैं तो आकार और उनके बसाहट के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है। तो हमें चार प्रकार की बस्तियाँ जो हैं, ग्रामीण बस्तियाँ देखने को मिलती हैं। पहला हम कह सकते हैं, पहला जो है वो सघन बस्तियाँ या हम ये कहते हैं कॉम्पैक्ट सेटलमेंट है। दूसरा हम बात करेंगे परिक्षिप्त बस्तियाँ या डिस्पर्स्ड सेट, सेटलमेंट होता है। तीसरा जो है वो अर्धगुच्छित बस्तियाँ या हम इसे सेमी क्लस्टर्ड सेटलमेंट भी कहते हैं। और नेक्स्ट चौथा जो है वो आपका संयुक्त बस्तियाँ या हम जिसे कंपोजिट सेटलमेंट की बात कहते हैं या कंपोजिट सेटलमेंट कहते हैं। आइए अब इन चारों बस्तियों की जो विशेषताएं होती हैं, किस प्रकार की विशेषताएं यहाँ पर देखने को मिलती हैं, वो हम इस इस संबंध पर चर्चा करते हैं। आइए अब हम इन चारों प्रकार की ग्रामीण बस्तियों के विशेषताओं के विषय में बात करते हैं। तो इसमें पहले नंबर पर हम देखते हैं जिसे हमने कहा था सघन बस्तियाँ, गुच्छित बस्तियाँ या संकुलित बस्तियाँ। आपको नाम में कंफ्यूजन नहीं हो सकता है, तीनों ही नामों से इसे पुकारा जाता है। हाँ, या तो वो कह सकता है गुच्छित बस्तियों की विशेषताओं के बारे में बताइए या सघन बस्तियों के बारे में बताइए। तो गुच्छित कहें, सघन कहें या संकुलित बस्तियाँ, ये सब एक ही टर्म्स हैं। हम इसे कॉम्पैक्ट या क्लस्टर्ड सेटलमेंट के नाम से भी जानते हैं।
ये जो सघन बस्तियाँ होती हैं इसमें हम देखेंगे कि घर जो है वो एकदम पास-पास बने होते हैं और इन घरों के बीच में हम ये कहें कि सड़कें जो हैं उनकी चौड़ाई बहुत कम होती हैं, या हम ये भी कह सकते हैं कि सकरी सकरी गलियाँ जो हैं आवासों के बीच में हमें देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर पास-पास घर तो बने ही होते हैं, साथ ही इन बस्तियों की जो जनसंख्या है वो भी बहुत सघन होती है, या हम ये कहें कि बहुत अधिक जनसंख्या जो है वो यहाँ पर निवास करती है। यदि हम आ, इनके बनने का उद्देश्य या इस इन बस्तियों के विकसित होने का जो उद्देश्य है, या तो ये सुरक्षात्मक कारणों से विकसित होते हैं, या जहाँ पर उपजाऊ भूभाग या उपजाऊ भूमि जो है वो मिलती है वहाँ पर ये बस्तियाँ जो है वो अधिक देखने को मिलती हैं। क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से भी जहाँ पर सुरक्षा की बात होती होती है तो वहाँ पर लोग पास-पास या इकट्ठे रूप में जो है वो रहना पसंद करते हैं। तो सघन बस्तियों के विकास के पीछे भी एक तो सुरक्षात्मक जो है ये बात होती है, और जहाँ पर भी उपजाऊ भूमि मिलेगी, जैसे हम अपने भारत में देख लें कि जो जलोढ़ मैदान है, जहाँ पर भी जलोढ़ मैदान हमें देखने को मिलेंगे, चूँकि वहाँ पर उपजाऊ भूमि मिलती है जो कृषि के लिए सहायक है, कृषि उत्पाद के लिए सहायक है, तो वहाँ पर भी लोग जो हैं उस भूभाग में आ, का उपयोग करने के लिए बहुत पास-पास या सघन रूप में जो है वो निवास करते हैं। अब जब हम इनकी आकृति की बात करें तो हम देखते हैं यहाँ पर एक चित्र के माध्यम से भी आप देख सकते हैं, रेखा चित्र के माध्यम से ये हमें आयताकार रूप में या अरीय रूप में या रेखीय प्रतिरूप में भी ये सघन बस्तियां हमें देखने को मिलेंगी। रेखीय प्रतिरूप में मतलब जैसे बीच से एक गली गई हुई है, या एक सड़क मार्ग हो सकता है, कोई नहर हो सकती है या नदी हो सकती है। तो ये बीच में कोई भी एक सड़क, नहर या हमने नदी या रेल मार्ग की बात की तो इसके दोनों छोरों पर समानांतर जो है ये बस्तियां पास-पास घरों के रूप में विकसित होती हैं। तो सघन बस्तियों में रेखीय प्रतिरूप भी हमें देखने को मिलेगा। अब हम जैसे राजस्थान की बात कर लें तो राजस्थान में जहाँ पर भी जो जल की उपलब्धता है, भूमिगत जल की उपलब्धता जहाँ पर भी मिलेगी तो वहाँ पर भी ये बहुत पास-पास रूप में, मतलब लोग वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं अपने घरों का निर्माण वहीं पर करना चाहते हैं, तो वहाँ पर भी सघन बस्तियाँ देखने को मिलती हैं।
अब हमने जो बात की थी अरीय प्रतिरूप, तो अरीय प्रतिरूप क्या होता है, यहाँ पर भी आप एक चित्र के माध्यम से देख पा रहे हैं कि एक केंद्र जहाँ से सभी दिशाओं की तरफ, या हम ये कहें अलग-अलग दिशाओं की तरफ रास्ते जाते हैं, या उस केंद्र के पास अलग-अलग दिशाओं से आकर मार्ग जो है वो मिलते हैं, तो ये सब मिलकर एक अरीय प्रतिरूप का निर्माण करते हैं। और इस टाइप का या इस प्रकार के जो प्रतिरूप का निर्माण है वो हम देख सकते हैं कि गांव के चौराहों के पास या ऐसे केंद्र जहां पर अलग-अलग मार्ग विभिन्न दिशाओं से आकर मिल रहे हैं, वहां पर भी ये सघन बस्तियां जो हैं वो अरीय प्रतिरूप में देखने को हमें मिलती हैं। अब हम आ, हमने बात की थी आ, आयताकार। आयताकार प्रतिरूप में क्या होगा, जब दो समानांतर हम ऐसे क्षेत्र देख सकते हैं कि जिस क्षेत्र में या जिस भूखंड में दो सड़क मार्ग, दो रेल मार्ग जो हैं वो समानांतर आकर पैरेलल पैरेलल चल रही हैं और एक दूसरे को समकोण पर काट रही हैं, तो हर भुजाओं के पास या हम ये कहें कि हर मार्ग के सहारे सहारे ये बस्तियां जो हैं या लोग जो हैं वहाँ पर अपना घर का निर्माण करते हैं और ये प्रतिरूप जो है वो आयताकार प्रतिरूप बनता है। अब भारत में हम बात करें कि कहाँ पर या भारत के किन क्षेत्रों में हमें ये सघन बस्तियाँ देखने को मिलेंगी, तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो पूरा हमारा विशाल मैदान है, उपजाऊ जलोढ़ मैदान जहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगा, चाहे वो उत्तर के विशाल मैदान की हम बात करें या हम तटीय क्षेत्रों में, डेल्टाई क्षेत्रों में जो है वहाँ पर भी हमें जलोढ़ मैदान के रूप में समतल भूमि देखने को मिलेगी, तो वहाँ पर भी ये बस्तियाँ, सघन बस्तियाँ जो हैं वो विकसित देखने को मिलती हैं। साथ ही हम देखते हैं सघन बस्तियों का प्रतिरूप हमें भारत में पंजाब, हरियाणा, उसके बाद हम देखते हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड में और पूर्वोत्तर राज्यों में नागालैंड में हमें सघन बस्तियां अधिकतर देखने को मिलती हैं। अब इसके साथ ही साथ हमने भी बात की थी कि जल की उपलब्धता के कारण जो पश्चिमी राजस्थान है वहाँ पर भी जहाँ भी भूमिगत जल की मात्रा आ, मिलती है वहाँ पर लोग लोगों की जो सघन बसाहट है या ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या वहाँ पर निवास करती है। तो पश्चिमी राजस्थान में भी इस प्रकार की जल की उपलब्धता वाले क्षेत्र में हमें सघन बस्तियाँ देखने को मिलती हैं।